नमस्कार, आप सभी का स्वागत है TNP NEWS में। मैं हूं आपके साथ निधि उपाध्याय। पैगंबर मोहम्मद पर अपमानजनक टिप्पणी को लेकर Nupur Sharma माफी मांग चुकी हैं। बीजेपी ने भी उनके खिलाफ कार्रवाई की है, बावजूद ये मामला थमता नहीं दिख रहा है। इन सब के बीच भीम सेना चीफ नवाब सतपाल तंवर ने Nupur Sharma को लेकर अपमानजनक टिप्पणी की है। बता दें कि उन्होंने Nupur Sharma की जुबान काटकर लाने वाले को 1 करोड़ का इनाम देने की घोषणा की है। पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ टिप्पणी करने के बाद बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता Nupur Sharma कई दिन से लगातार ट्रेंड कर रही हैं और इसके बाद दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने नुपुर सहित 9 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है। इन सभी लोगों पर अलग-अलग धर्म के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी कर माहौल को खराब करने का आरोप लगा है। Nupur Sharma के अलावा साइबर यूनिट ने बीजेपी के पूर्व प्रवक्ता नवीन कुमार जिंदल, शादाब चौहान, सबा नकवी, मौलाना मुफ्ती नदीम, अब्दुल रहमान गुलजार अंसारी, अनिल कुमार मीणा और पूजा शकुन के खिलाफ मामला दर्ज किया है। केस दर्ज होने के बाद अब पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। गुजरात के सुरेंद्र नगर जिले में 1.5 साल का बच्चा शिवम एक बोरवेल में गिर गया। घटना ध्रंगधा तालुका के ददापुर गांव के खेत की है। खेल खेल में शिवम 300 फीट गहरे बोरवेल में गिर गया और इसी खेत में उसके माता-पिता मजदूरी करते हैं। उन्हें जब अपना बच्चा नहीं दिखा तो वे दौड़े, आसपास देखा तो बोरवेल से बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। उन्होंने गांव वालों को बुलाया। ग्रामीणों ने पुलिस और प्रशासन को खबर दी। जानकारी मिलते ही पुलिस, अहमदाबाद नगर निगम, जिला प्रशासन के अधिकारी वहां पहुंचे। स्थिति को देखते हुए सेना की मदद मांगी गई। सूचना मिलते ही सेना के जवान वहां पहुंचे। उन्होंने देखा कि बच्चा बोरवेल में करीब 25 से 30 फीट पर फंसा है। सैनिकों ने तकरीब से करीब 40 मिनट में उसे बोरवेल से बाहर निकाल लिया। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने अपनी बैटिंग स्किल से सभी को प्रभावित किया है। उन्हें पाक का विराट कोहली कहा जाता है, लेकिन 27 साल के पाक बल्लेबाज ने वनडे में सबसे तेज 1000 रन बनाने वाले कप्तानों की सूची में पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली को भी पीछे छोड़ दिया है। बुधवार रात वेस्ट इंडीज के खिलाफ दाएं हाथ के इस बल्लेबाज बाबर आजम ने अपना 17वां शतक बनाया। उनकी इस पारी की सहायता से पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज पर 5 विकेट से रोमांचक जीत दर्ज की है। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए TNP NEWS और खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot T N P news dot in. नमस्कार।